वर्ष 2020 ना मार्च महिनामा प्रकाशित करवामा आवेला सरकार ना सिक्षन विबागने लगता जाहेर नामाने कारणे वर्ष 2023 मा दोरण एक मा एड्मिशन मेड़ोवा मांगता बाड़कोना अब्यास जीवन मा एक वर्ष ड्रोप लिवा माटे मजबूर बन्या छे आ परिसीति ना निर्मान थवाती राज्येबर मा त्रोंड लागती वधू बाड़को सरकार ना आ निर्णे थी प्रभावित थशे जरे आजे वालियो द्वारा सरकार ना निर्णे ने परत खेंच्वानी मांगनी साथे जिल्ला कलेक्टर ने रजुआत करवा माटे आवी पहुचे आता 12 मार्च 2020 रोज गुजरात सरकार ना गैजेट मा प्रकाशित करवा मा आवी होतु के एक जोन ना रोज जे बाड़कनी उमर 6 वर्ष पूरी न थई होई ते बाड़कने पहला द्रोर्ण मा प्रवेश आपवा मा आवशे नहीं जे निर्णे नों अमल कुरोना काड़ दर्म्यान नहीं करता जेते जुनी परिसिती मां सिक्षण व्यवस्ता चालू रही हती ताजेतर मा बेह मैन आगाव द्रोर्ण एक मा प्रवेश मिडवा माटे प्री प्राइमरी एजुकेशन पूरू करनार बाड़कोंना वालियोंने नोटिफिकेशन द्वारा जनावामा आविवतु के 6 वर्ष पूरा न थया होवाना कारणे त्यों ना बाड़कने पहला द्रोर्ण मा एड्मिशन मड़ी सक्षे नहीं राज्य सरकारना आ निनए थी राज्य वर्मा प्रथम द्रोर्ण मा प्रवेश मिडवा माटे सक्षम त्रोंड लाग थी वधू बाड़कोंने पोताना अभ्यास कार्यकार दर्म्यान एक वर्ष ड्रॉप लेवानी परिस्तितिनू निर्मान थहूशे आ अंगे वालियोद्वारा नामदार हाईकोट मा पीटिशन दाखल करी दरण एक मा प्रवेश पामनार बाड़कोंना हीत मा निने लेवा आंगे रजुआत करवा मा आभियती जे पीटिशन मा मौखीक रजुआत करता जनावा मा आवियोतू के पांच वर्ष पूर्ण थाई गया होई तेवा बाड़कोंने वर्ष बेजार त्रेविस चोविस ना वर्ष मा साड़ा मा प्रवेश आपी शकासे परन्तु हाईकोट ना आ परिपत्र नो पन साड़ा होई अमल न करता अनेक बाड़कोंना भावी एक वर्ष माटे थंबी जशे राजय सरकार ना आकरा वलनने कारणे दोरन एकमा प्रवेश मेड़वा माटे शक्षम बाड़कोंनो अभ्यास कार्यकाड एक वर्ष माटे अठकी जशे आ अंगे आजे दाराशा स्री हितेश गुपतानी आगेवानी हिठड वालियों जिला कलेक्टर मा रजुवात करवा माटे आवी पहुंचे आता जा सरकार तियोना निर्णई अंगे फेर विचाना करी त्रोंड लाख थी वदू बाड़कोंना भविश्यने शुरक्षित करे तिवी रजुवात करवा माँ आवी हती गुजरात राज्य के तीन लाख बच्चे के जो फर्स्टेंडर में अब एड्मिशन के लिए हकदार है जिनोंने सीनियर केजी खत्म कर लिया है और अब वो फर्स्टेंडर में आने जा रहे है तब जाकर स्कूलों ये बता रही है कि उनको आइदर रिपीट करवाना पड़ेगा सीनियर केजी या एक साल के लिए उनको घर पर बिठा देना पड़ेगा ये दोनों ही ऐसी परिस्तिती है कि जिसमें बच्चों के मानस के उपर उनकी मेंटल हिल्थ के उपर बहुत गहरा असर पड़ सकता है जो ये नोटिफिकेशन है वो नोटिफिकेशन मार्च 2020 में गैजेट में पबलिश हुआ था और उसके बाद मार्च 2020 में ही कोविड के कारण नेशन वाइड लॉकडाउन आ गया था जिसकी वज़ा से य कोई भी जिल्ला शिक्षन अधिकारी को नहीं थी और स्कूलों की भी नहीं थी और इस वज़ासे उस वक्त नर्सरी के एडमिशन्स खतम हो गए थे इसलिए आज हम सब इखटे हुए हैं तीन लाख विद्यार्थियों का जो हीद इस गुजरात के जो तीन लाख बच्चे ह वो आज एक गंभीर परिस्तिती के निर्मान के कारण उनका भविश्या डेंजर सिचुएशन में हैं और इसलिए आज हम राज्य सरकार के इस बात की रिक्वेस्ट करने के लिए आए हुए हैं सब मिलकर के ये डिसीजन को आईदर 6 महीने का कुछ रिलेक्स सेक्षन दिया जाए या फिर यह जो नोटिफिकेशन है वो कोविड की वज़े से ही जो डिले हुआ तो इनफर्म करने का तो इसको 2023 के जगए 2024 से इसका एक्जीक्विशन और प्लानिंग किया जाए चोक्राओनों वरस बचाओं माटे रजुआत करवा आविया शेया हमें लोकाहिया तो सरकार स्रीपास हमारी अपील छे के लोकानों वरस ना बगड़े आने एक वरस बचावे चोक्राओं फॉस्ट माँ जाई सके किटली मुश्केली पड़े कांके अवकर जो सिनियर जुनियर मैर्गीशन लेवा होए तो 25 ती 50 जा रुपया पर येर खर्चों पर येर एक चोक्राओ पाचाड एक लाक रुपया नो खर्चों समझी लेवा रहा हमें एने रिपीट करावानों है नुट्यूसन फीचे स्क चोक्राओं होचे हावा जे रिपीट करवानी मुद्धे लड़ी रहा चामाई साते एकला गुजरात माज आ प्रकार ने एडमीशन प्रक्रिया चे के अन्या राजियों मापन आ प्रक्रिया खाईती ये लोकाए लोकानी जे टट-फडेट अती ये लोकाए एक्स्टें करी अन्य लोकानू वरस बची गई उचे तो अमारी पन ए रजवाच चे सरकास्री ने के अमने पन रहात आपे अन्य शोक्राओं आ अगर जवादे क्यों मार्ग निकड़ो जियो कितला सवरस नी उवर एडमिशन मलू जियो जिये अत्यार सुधी चालतू तो के चोवर साड़ा पांच वरस पांच वरस वालीड अता जिये चोक्राओ अत्यार है चे ए लोकाने आगर जवाजो जोई ए लोकानू बविश्य ना बगरू क्यों